Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई लव स्टोरी लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत में आज ताऊ और फू की शादी होने वाली थी। एक लड़की बोल रही होती है, फू सिटी का सबसे रिच मैन है, पर पता नहीं वो ताऊ जैसी लड़की से शादी क्यों कर रहा है, जबकि इन दोनों की फैमिली भी काफी अलग है। इवन ताऊ की तो रियल मोम की हेल्थ भी अच्छी नहीं रहती। दुल्हन के जोड़े में ताऊ की जगह कोई और लड़की आ गई होती है। वो लड़की बताती है ताऊ तो भाग गई है। फू की आंटी बोलने लग जाती है, अगर शादी नहीं करनी थी तो यहाँ आने की जरूरत भी नहीं थी ना। डैड बोलते हैं ताऊ ऐसा नहीं कर सकती है। सभी बातें करने लग जाते हैं। फू फैमिली के सारे आदमी तीस साल के होते ही मर जाते हैं, कहीं इसीलिए ताऊ भाग तो नहीं गई है ना। ये सब फू भी सुन लेता है। उसकी तबीयत बिगड़ जाती है, उसे हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। ताऊ तो मजे से अपनी आजादी को एंजॉय कर रही होती है आइसक्रीम खाकर। तभी उसे उसकी दोस्त का कॉल आता है, तुम्हारा हस्बैंड मरने वाला है। ताऊ बोलती है तो मैं क्या करूं? फ्रेंड बोलती है अरे वो मर गया तो वाइफ होने के नाते सारी प्रॉपर्टी तुम्हें ही तो मिलेगी ना उसकी। ताऊ बोलती है पर मुझे उसके पैसे नहीं चाहिए। फ्रेंड बोलती है पता भी है वो कितना ज्यादा रिच है, इस सिटी में दूसरे नंबर पर आता है। ताऊ बोलती है क्या बात है, मुझे तो पता ही नहीं था। मेरा पति किस हॉस्पिटल में है, जल्दी बताओ। ताऊ हॉस्पिटल में आती है और जानकर रोने की नौटंकी करने लग जाती है। मेरी जान आपको क्या हो गया है, मैं आपके बिना कैसे रहूंगी? अभी तो हमारी शादी हुई थी, आप मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जा सकते हो, मेरा रहना तो मुश्किल हो जाएगा। नर्स बोलती है यहाँ पर इतना शोर मत मचाइए। ताऊ नर्स को बोलती है मैं प्रेग्नेंट हूँ, मेरा हस्बैंड ऐसे नहीं जा सकता है। नर्स बोलती है मैं समझ गई, पर आपका हस्बैंड मरा नहीं है, अभी वो जिंदा है, बस बेहोश पड़ा है। ये सुनकर ताऊ को तो झटका लग जाता है और वो फू के हाथ पर बैठ जाती है। फू ने भी ये सब सुन लिया था। ताऊ सोचती है ये तो जिंदा हो गया, अब मैं क्या करूंगी। फू ताऊ की मन की बात भी सुन सकता था। लगता है मैं जिंदा हूँ, ये देखकर तुम बड़ी डिसअपॉइंट हो। ताऊ बोलती है नहीं तो। फू बोलता है तुम शादी में क्यों नहीं आई? ताऊ बोलती है मैं डर गई थी, मैं आपसे प्यार करती हूँ पर आप नहीं, इसलिए मुझे लगा नहीं आना चाहिए। फू को अच्छे से पता था ये नाटक कर रही है। फू बोलता हम एक बार भी मिले नहीं थे और तुम्हें मुझसे प्यार भी हो गया, और वो उसे चिमटी काट लेता है। ताऊ बोलती है ये तो स्ट्रोंग है। फू बोलता है मुझे भी तुमसे पहली नजर वाला प्यार हो गया था। वो तो ताऊ को किस भी करने वाला था। तभी नर्स वहाँ आ जाती है। फू बोलता है चलो अब घर चलते हैं। ताऊ सोचती है मैं इस लड़की के साथ नहीं रह सकती हूँ, मुझे भागना होगा, इसलिए वॉशरूम का बहाना बनाती है, मुझे बड़ी तेज आई है। लेकिन मैडम चाहकर भी भाग नहीं पाती। फू की आंटी ताऊ को बोलती है तुमने शादी नहीं करनी थी ना, तो अब क्यों आई हो, सबके सामने मेरी इंसल्ट करवा दी। आंटी फू से पूछती है मैं तुम्हारी वाइफ को पनिशमेंट दे सकती हूँ ना, तुम्हें चलेगा ना? ताऊ को लगा था फू मना कर देगा, लेकिन फू बोलता है मुझे इसने बहुत परेशान किया है, इतना तो चलेगा, वैसे भी ये आपकी बहू ही तो है। ताऊ तो फू को गालियाँ देने लग जाती है, अपनी वाइफ से घर साफ करवाएगा क्या, बेचारी ताऊ को घर का कोना कोना चमकाना पड़ता है। वो तो इस चक्कर में गिरने भी वाली थी, पर फू उसे बचा लेता है। जैसे ही यहाँ पर ग्रैंडमा आ जाती है, ताऊ रो रो कर सब बताने लग जाती है, दे-, देखो ना मेरे हाथ भी काम नहीं कर रहे हैं। ग्रैंडमा आंटी पर गुस्सा करती है, घर में नौकर की कमी है क्या? ताऊ ग्रैंडमा को इशारा करती है, फू को भी कुछ कहो ना। ग्रैंडमा उसे भी बोलती है, तुमने भी अपनी वाइफ की साइड नहीं ली। ग्रैंडमा के जाते ही फू बोलता है, अच्छी एक्टर हो। ताओ तो रोने लग जाती है, मुझे कुछ बाहर जाकर खाने का मन कर रहा है, और वो उसे मस्त मस्त डिशेस के नाम बताने लग जाती है, पर फू तो वहाँ से चला जाता है। ग्रैंडमा बोलती है, मुझे पता है तुम भी गू को पसंद नहीं करती, ये शादी मैंने जबरदस्ती करवाई है, पर तुम फू की किस्मत बदल सकती हो, दो साल इस शादी में रहो, बाद में मैं तुम्हें पैसे भी दूंगी। ताओ रूम में आकर इसके बारे में सोच रही होती है, तभी उसे ख्याल आता है फू इतना रिच है, ऐसे पति को अपने साथ रखने में क्या दिक्कत है, वैसे भी पैसे भी मिलने वाले हैं और मुझे पैसे चाहिए भी। तभी ताओ की पॉजिटिव साइड बोलती है, ऐसा मत करो, किसी से प्यार हो तभी शादी करनी चाहिए। ताओ सोचती है ठीक है दो साल इसके साथ रह लूंगी ताकि मैं रिच बन जाऊं। तभी फू शावर लेकर आ जाता है। ताओ तो देखती रह जाती है, इसकी बॉडी तो एकदम परफेक्ट है, ये तो टोटल हस्बैंड मटेरियल है। फू बोलता है अच्छे से देख लो। ये सब देखकर ताओ की तो नोज से ब्लीडिंग होने लग जाती है। फू उसे बताता है। ताओ बोलती है मैं गुस्से में थी ना इसीलिए हुआ होगा। वो सोचती है ये कितना गुड लुकिंग है, नजर ही नहीं हट पा रही है। ये सब फू भी सुन रहा होता है और सोच रहा होता है इसे कोई गलत फहमी नहीं है, मैं हूँ इतना अट्रैक्टिव। और बोलता है ग्रैंडमा ने शादी के बारे में कुछ कहा है क्या? ताओ बोलती है हाँ। फू बोलता है मुझे डिवोर्स चाहिए। ताओ सोचती है ये पागल हो गया है क्या, मैं नहीं छोड़ने वाली इसको। पर फू तो ताओ को अपने रूम से ही बाहर निकाल देता है। ताओ सोचती है मेरे रिच बनने के रास्ते में मैं किसी को भी नहीं आने दूंगी। मॉर्निंग में वो ग्रैंडमा को सब कुछ बता देती है। ग्रैंडमा बोलती है तुम्हारे इसी बिहेवियर की वजह से तुम्हें कोई लड़की नहीं मिली और इतनी सुंदर वाइफ को तुम डिवोर्स देने की बातें कर रहे हो, सोचना भी मत। ताओ सोचती है मेरे सामने तो बड़ा बन रहा था, क्या हुआ अब बोलती बंद हो गई इसकी। वो ताओ को ऑफिस लेकर आता है। यहाँ ये दोनों जा ही रहे थे, तभी असिस्टेंट बोलती है आप अंदर नहीं जा सकती। ताओ बोलती है मैं फू की वाइफ हूँ, फिर भी असिस्टेंट मना कर रही होती है, लेकिन फू ताओ को लेके चला जाता है। ताओ तो उस लड़की को चिढ़ाने लग जाती है। यहाँ ताओ की स्टेप मॉम को डाउरी की पड़ी हुई थी जो शादी में मिलने वाले गिफ्ट थे, इससे हमारे बच्चे का फ्यूचर अच्छा हो सकता है। कहाँ गई वो ताऊ? तभी यहाँ ताऊ आ जाती है। स्टेप मॉम पूछती है कहाँ है पैसे? ताऊ बोलती है मुझे क्या मालूम, मुझसे अच्छे से बात करो, मैं फू की वाइफ हूँ। तभी उसका स्टेप ब्रदर सिन आ जाता है और उसके पोटैटो चिप्स ले लेता है। ताऊ बोलती है मैं तुम्हारी बहन हूँ, हेलो ना हाय, बस चिप्स पर हमला कर दिया।
सिन बोलता है मेरी मोम ने कहा था तुम गंदी लड़की हो, और वो ताओ को हिट करने लग जाता है। ताओ भी उसे धोने वाली थी, लेकिन तभी भी उसे चाटा लगा देती है, मेरे बेटे से दूर रहना, तुम भी अपनी माँ जैसी ही हो। ताओ बोलती है हाँ मुझे पता है मेरी मोम पागल है, मैं भी उनकी तरह कुछ भी कर सकती हूँ, वैसे तुम अपने बेटे को ना समझा देना। सिन ताओ को काट लेता है, मेरी मोम से दूर रहो। डैड बोलते हैं सिन भाई है तुम्हारा, ऐसे बात मत करो। ताओ बोलती है नहीं ये मेरा कुछ भी नहीं है क्योंकि हमारी मोम एक नहीं है, ये तो आपका नाजायज बेटा है। डैड भी ताऊ को चाटा लगाने वाले थे, तभी फू वहाँ आ जाता है। मेरी वाइफ पर हाथ उठाने का सोचा भी कैसे? डैड बोलते हैं तुम्हें गलतफहमी हुई है, मैं तो अपनी बेटी से प्यार कर रहा था। ताओ बोलती है झूठ बोल रहे हो, इन लोगों को तो सिर्फ सिन की पड़ी है, मुझे इन लोगों से बात नहीं करनी। वो बोलता है हमारे साथ आप जो प्रोजेक्ट करने वाले हो उसके बारे में अब मुझे सोचना होगा। वो ताओ की केयर कर रहा होता है, अगर अब वो तुम्हें बुली करे तो मुझे बता देना। ताओ बोलती है क्या वो गिफ्ट तुम मुझे दे सकते हो? वो मना कर देता है। ताओ सोचती है तुम रिच हो इसीलिए तुम्हें समझ नहीं आएगा, पैसों की जरूरत मोम के लिए है। वो उसकी मन की बात सुन लेता है, क्या तुम मेरे लिए काम करोगी, मैं तुम्हें सैलरी दूंगा। ताओ बोलती है क्यों नहीं, और फू को मनाने लग जाती है। फू को भी अब ताओ अच्छी लगने लगी थी। अगले दिन से ताओ फू की केयर करने लग जाती है और उसके छोटे से छोटे काम कर रही होती है, इवन उसे लंच भी खिलाती है। काम के बाद ताओ अपना फोन देखती है जिसमें बैंक की ओर से मैसेज आया होता है। वो तो बहुत खुश हो जाती है, इतने पैसे तो मैंने अपनी पूरी लाइफ में कभी नहीं देखे। वो अपनी मोम की फोटो देखते हुए बोलती है मैं जल्दी से रिच बन जाऊंगी, तब मैं आपके लिए वो सब करूंगी जो मैं नहीं कर पाई। तभी फू बोलता है क्या देख रही हो? वो फोटो देखता है ये तो तुम हो। ताओ बोलती हाँ क्यूट हो ना, चलो मैं तुम्हारे लिए नहाने का इंतजाम कर देती हूँ और उसके पैसे तैयार रखना। फू को देखकर लग रहा था जैसे वो ताओ से पहले भी मिल चुका था और उसे पहले से ही पसंद करता था। ताओ बाथ टब रेडी कर देती है और फू को बुलाने लगती है। फू नहीं आता तो वो खुद ही बात ले लेती है और मजे से टब में बैठकर अमीरों जैसा फील कर रही होती है। तभी यहाँ फू आ जाता है और ताओ को ढूंढने लग जाता है। वो ताओ की नाइट वियर देखता है और अंदर आ जाता है। ताओ तो पूरी पानी के अंदर चली गई थी। फू को लगता है जरूर इसे कुछ हो गया है, इसलिए सीपीआर यानी किस करने वाला था। ताओ उसे धक्का दे देती है, तुम ये क्या कर रहे हो? फू बोलता है मुझे लगा तुम्हें कुछ हो गया है। ताओ गुस्से में आ जाती है, तुमने मेरी फर्स्ट किस चुरा ली, अब मैं क्या करूंगी? फू बोलता है बताओ कितने पैसे चाहिए किसके? ताओ बोलती है मेरी किसकी कोई कीमत नहीं है। फू उसके क्लोज आकर बोलता है तो अब मैं क्या करूं? ताओ बोलती है मुझे भूख लगी है, जल्दी से ब्रेकफास्ट ऑर्डर करो। वो बताता है पर मुझे फूड ऑर्डर नहीं करना आता। ताओ तो हंसने लग जाती है, क्या बात है, मैं तो भूल ही गई थी, तुम तो अमीर हो ना। ताओ ग्रैंडमा से मिलने आती है, वो तो नहीं दिखती पर उसे जिया मिल जाता है जो फू का भाई था। ताओ बोलती है अगर ग्रैंडमा नहीं है तो मैं बाद में आ जाऊंगी। जिया बोलता है भाभी तुम्हें देखकर मुझे तुमसे पहली नजर वाला प्यार हो गया था।
ताओ बोलती है क्या बके जा रहे हो, फू को पता चला ना तो छोड़ेगा नहीं तुम्हें। जिया बोलता है मेरा भाई तो दो साल बाद मरने ही वाला है ना, फिर उसके बाद सब मेरा हो जाएगा इंक्लूडिंग तुम। और उसके साथ बदतमीजी करने लग जाता है। पर ताओ तो उसके प्राइवेट पार्ट पर मार कर उसे मजा चखा देती है, दूर रहना मुझसे। यहाँ फू ऑनलाइन फूड ऑर्डर करना सीख रहा होता है। असिस्टेंट जू को लगता है बॉस उसके लिए सब कर रहे हैं, पर तभी एक सेक्रेटरी आके बोलता है आपके भाई को ताओ ने प्राइवेट पार्ट पर मार दिया है। फू तो शौक ही हो जाता है। यहाँ तो ताऊ आराम से एंजॉय कर रही होती है। तभी फू बोलता है तुम ठीक तो हो ना? ताऊ बोलती है मुझे क्या हुआ है, मैं ठीक हूँ, पर तुम्हारा भाई उसका कुछ कह नहीं सकते। फू बोलता है उसे छोड़ दो, तुम्हारे हाथ पर लगी हुई है, ये कैसे हुआ? ताऊ मन में सोचती है ये तो इसे बता नहीं सकती, इसके भाई ने ही मुझे मारा है। फू तो ये सुन लेता है। ताऊ पूछती है तुम मेरी इतनी ज्यादा केयर क्यों कर रहे हो? फू उसे हक कर कर बोलता है क्योंकि तुम मेरी वाइफ हो। ताऊ अपने हस्बैंड के बारे में सोच रही होती है ये कितना ज्यादा स्वीट है, कहीं मैं इसके प्यार में ना पड़ जाऊं। तभी उसे कॉल आता है, आपकी मोम आपसे मिलना चाहती है। वो जा रही होती है, तभी कोई उसे किडनैप कर लेता है। मॉर्निंग में फू सब पर चिल्ला रहा होता है मेरी वाइफ को ढूंढ कर निकालो। फू जिया के पास आता है, ताऊ कहाँ है? जिया बोलता है मुझे क्या मालूम, वैसे तुम मेरे बारे में पूछने के बदले अपनी वाइफ के बारे में पूछ रहे हो, देखो ना मेरी क्या हालत हुई है। फूजिया को मारने लग जाता है। तभी वहाँ आंटी आ जाती है, मेरे बेटे से दूर रहना। वो बोलता है अगर ताऊ को कुछ हुआ ना तो छोड़ूंगा नहीं तुम दोनों को। यहाँ ताऊ को दो बंदे बोल रहे होते हैं तुम कितनी ज्यादा सुंदर हो। तभी यहाँ फू आ जाता है, उसे कोई पीछे से मार देता है। जब फू होश में आता है तो देखता है ताऊ अकेली है, सारी जगह आग लगी हुई है। वो ताऊ को जगाता है। वो दोनों बाहर आ रहे होते हैं, सभी बंदे वहीं पर होते हैं। ताऊ फू बाहर आता है, ताऊ भी भाग गई थी। वो तो फू के बारे में सोचकर रोने लग जाती है। फू ठीक तो होगा ना? तभी फू आता है। ताऊ बोलती है ऐसा क्यों किया तुमने? फू बोलता है क्योंकि मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ। ताऊ बेहोश हो जाती है। फू उसे पास के गांव में लेकर आता है। गांव वाले उसकी हेल्प करते हैं। मॉर्निंग में ताऊ देखती है वो जिंदा है और फू को देखकर सोचती है जरूर ये सपना है। फू बोलता है मैं जिंदा हूँ। ताऊ बोलती है मेरे कपड़े तुमने चेंज किए हैं क्या? फू बोलता हाँ मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ ना। ताऊ तो चिल्लाने लग जाती है। फू बोलता है डोंट वरी, पास वाली आंटी ने चेंज किए हैं, मैंने खाना भी बनाया है, चलो खाते हैं। दूसरी तरफ जिया अपनी ग्रैंडमा को मना रहा होता है। ग्रैंडमा बोलती है तुमने ही सब किया है, मुझे अच्छे से पता है। आंटी बोलती है पर मेरे बेटे को भी तो लगी है ना। ग्रैंडमा गुस्सा करने लग जाती है, तभी उनकी तबीयत बिगड़ जाती है। यहाँ ताऊ को पता चलता है उसका हस्बैंड लड़ाई कर रहा है। एक्चुअली में फू कभी भी गांव में नहीं आया था, इसलिए उससे बहस कर रहा था। तभी यहाँ ताऊ आकर सभी से माफी मांगने लग जाती है। ताऊ बोलती है तुम अमीर हो, इन जैसे लोगों के बारे में तुम्हें नहीं पता होगा। वो अपने एक्स बॉयफ्रेंड के बारे में सोचने लग जाती है। फू भी ये सुन लेता है और चला जाता है। ताऊ बोलती है इसे क्या हुआ? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।